देश की दशा और दिशा तय करने वाले की ज़िम्मेदारी सबसे ज़्यादा किन कंधों पर होती है? यह सवाल है और इसका ज़्यादातर जवाब यही होगा कि नेता ये काम करते हैं, बखूबी करते हैं। देश के लिए सब कुछ न्यौछावर करने का जैसा गौरवमय इतिहास नेताओं का रहा है, आज के दौर में उस साख को बट्टा लग चुका है। अब नेतागिरी करियर और पेशा में तब्दील हो चुकी है। पहले अपनी, फिर अपने परिवार की, फिर उसके बाद अपने रिश्तेदारों की और सबसे अंत में देश या समाज कहीं उनको नज़र आता है या खड़ा हुआ दिखता है। आधुनिक नेता के बारे में यही है आम धारणा। घोटालेबाज, बाहुबली, नफरत की बयानबाजी करने वाले नेताओं के बारे में ऐसे तमाम लोग धारणा रखते हैं। नामचीन शख्सियत भी है इस लिस्ट में, इस फहरिस्त की अगर हम बात करें। और आज जिस फहरिस्त, इस लिस्ट में जिस शख्स का नाम है, जिससे यह बयान दिया है, वो शख्स हैं Azim Premji, जिनकी नजर में इंसानियत मर जाती है, जिसकी वो नेता बनते हैं।
जिसकी इंसानियत मर जाती है, क्या वो नेता बनता है? क्या ज्यादातर भारतीय नेता असंवेदनशील हैं? क्या असंवेदनशीलता राजनीति की पहली जरूरी शर्त है? ये सवाल क्यों उठे, किसने उठाए, ये जानने से पहले हम आपको कुछ तस्वीरें, कुछ नेताओं के बयान और कुछ घटनाओं से रूबरू कराते हैं। ये तस्वीरें ऐसी वैसी जगह की नहीं, बल्कि देश की राजधानी दिल्ली की हैं। शनिवार दोपहर को रेलवे की जमीन पर बसी करीब 500 झुग्गियों को गिराया गया। दिल्ली में जब मौसम की सबसे सर्द रात थी और पारा लुढ़क कर 60 डिग्री तक आ गया था, यहाँ रहने वाले ठिठुरती रात में बिना छत के सूरज निकलने का इंतजार करते रहे। बच्चे, बूढ़े, बीमार, दिहाड़ी कामगार सब झटके में जिंदगी और मौत से जूझने को मजबूर हो गए। लेकिन दोपहर में हुई इस कार्रवाई पर दिल्ली के मुख्यमंत्री को देर रात करीब एक बजे राजनीति करने की सूझी। जब राजनीति शुरू हुई तो इन तथ्यों पर कोई बात नहीं हुई कि किस परिस्थिति में ऐसा किया गया और क्या विकल्प हो सकते थे। जब रेल विभाग ने अपनी जमीन खाली कराने से पहले कम से कम तीन बार संबंधित महकमों को तकलीफ किया, तो फिर वक्त रहते पुनर्वास के इंतजाम क्यों नहीं हुए? सामने आया तो बयान के रूप में राजनीति का असंवेदनशील चेहरा।
जिन भी ऑफिसर्स ने ये किया है, मुझे नहीं लगता वो इंसान है, वो वहशी हैं, वो जानवर हैं और मुझे लगता है भगवान उनको कभी माफ नहीं करेगा।
नेताओं की असंवेदनशीलता से जुड़े जो सवाल उठाए गए वो किसी मामूली शख्स ने नहीं, बल्कि मशहूर कारोबारी Azim Premji ने उठाए। शायद ऐसे बयानों की वजह से ही कई लोगों की तरह आईटी क्षेत्र के दिग्गज कारोबारी Azim Premji की भी नेताओं के बारे में अच्छी धारणा नहीं है। प्रेमजी ने शनिवार को बैंगलोर स्थित आईआईएम में एक कार्यक्रम में एक सवाल के जवाब में कहा,
राजनीति में बने रहने के लिए किसी व्यक्ति को सबसे पहले संवेदनहीन बनना पड़ता है। असंवेदनशीलता राजनीति की पहली जरूरी शर्त है। मैं राजनीति में क्यों नहीं हूँ? शायद यही कारण है, क्योंकि मैं सोचता हूँ कि अगर मैं राजनीति में होता तो संवेदनहीन नहीं होने के कारण कुछ साल में ही किसी काम का नहीं रह जाता। राजनीति में कामयाबी के लिए आपको असंवेदनशील होना पड़ता है।
Azim Premji के बयान को यूँ ही दिया गया बयान नहीं कह सकते। जरा कुछ नेताओं के बयान पर गौर कीजिए और फिर अपने भी दिल की सुनिए।
हम 25 करोड़ है ना, तुम 100 करोड़ है ना, ठीक है, तुम तो हमारे से इतने ज्यादा है। 15 मिनट के लिए पुलिस को हटा लो, बता लेंगे किसमें हिम्मत है, कौन ताकतवर है।
दल कोई भी हो, मरी हुई संवेदना हर जगह नजर आती है।
मुझे आप एक मदरसा बता दिए सिंगल जिसमें 15 अगस्त 26 जनवरी को तिरंगा फहराया जाता हो। आखिरकार क्यों हरे झंडे फहराए जाएँगे, तिरंगा नहीं फहराया जाएगा? ये क्या, ये हो क्या रहा है?
जैसे जैसे समय बीतेगा जीत पुरानी पुरानी होती जाएगी। जैसे जैसे समय बीतता है पत्नी पुरानी होती चली जाती। क्यों अमर जी, वो मजा नहीं रहता है।
कि 10 से 20 प्रतिशत की मुस्लिम आबादी जहाँ पर हो गई वहाँ सांप्रदायिक झड़पें, 20 से 35 प्रतिशत जहाँ पर आबादी है वहाँ पर भीषण सांप्रदायिक दंगे और 35-40 प्रतिशत से ऊपर जहाँ मुस्लिम आबादी है वहाँ पर गैर मुस्लिमों को पलायन करने या उनका सामूहिक नरसंहार की घटनाएँ सामने आती हैं।
और रेप जब हो गया तो लड़की जाके ब्याह देती कि मेरे साथ रेप किया। और बेचारे को तीन को फांसी हो गई। क्या रेप में फांसी दी जाएगी? तीन लड़के हैं, गलती हो जाती है।
नेताओं के ऐसे बयान के बाद Azim Premji के गुस्से, दुख और तड़प को समझा जा सकता है। Azim Premji मौजूदा दौर के भारत की पहचान है। विप्रो के अरबपति संस्थापक प्रेमजी ऐसे कारोबारी हैं जिन्होंने अपनी आधी संपत्ति जन कल्याण के लिए दान कर दी है। Azim Premji अगर चाहते हैं कि राजनीति को बदलने के लिए अच्छे लोगों को इसमें आना होगा तो नेताओं को भी उनकी इस आवाज को सुनना चाहिए। ब्यूरो रिपोर्ट, आईबीएन7।
तो आपने सुना कि Azim Premji क्या कहते हैं, विप्रो के संस्थापक हैं, बयान को यूँ ही खारिज नहीं किया जा सकता। प्रेमजी के बयान के बाद दरअसल कई सवाल खड़े होते हैं जो कि आज हमारा मुद्दा भी है। पहला सवाल जो कि उनके भाषण से निकलता है, सवाल के जवाब से निकलता है, वो ये कि Kya Savendansheel Netaon की वाकई कमी होती जा रही है? ये सवाल पहला हम जो पूछ रहे हैं। दूसरा सवाल क्या कि क्या राजनीति में आने वालों का मकसद अब देश सेवा नहीं रहा?
और तीसरा सवाल, जनसेवा की जगह वोट बैंक की राजनीति ने नेताओं का स्तर गिराया है। ये तीसरा सवाल। चौथा सवाल जो हम आज पूछ रहे हैं वो ये कि क्या नेतागिरी किसी भी तरह से पैसा कमाने का पेशा बन गया है? पांचवा सवाल, नेताओं की बिगड़ती छवि के लिए आखिर जिम्मेदार कौन है? सवाल यह भी है कि ज़िम्मेदारी किसकी है? ये पाँच सवाल और आज का मुद्दा हम शुरू करेंगे और इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ शख्सियत हैं जो बहुत लंबा तजुर्बा भी रखते हैं और जो हमारे साथ लोग इस वक्त हमारे साथ शरीक हो रहे हैं। सुधांशु मित्तल जी हमारे साथ BJP के वरिष्ठ नेता हमारे साथ जुड़ रहे हैं। congress के प्रवक्ता अखिलेश प्रताप सिंह जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। सीपीआई नेता अतुल कुमार अंजान जी हमारे साथ हैं और कुछ देर के बाद लेखिका मधु किश्वर जी भी हमारे साथ जुड़ेंगे। तीन नेता जो हमारे साथ इस वक्त एक लंबा तजुर्बा है, लंबे तजुर्बे के साथ आते हैं। अतुल जी, मैं आपसे शुरू करना चाहता हूँ। जो Azim Premji ने बात कही कि जो जितना असंवेदनशील है वही उतना राजनीति में सफल होने की गारंटी है, तो ये बात कहाँ तक तर्क संगत है? अतुल जी।
मैं इस सवाल पर कुछ दूसरे दृष्टिकोण के साथ आपके से बात करना चाहता हूँ। नेताएँ, नेता इस देश के आजकल सॉफ्ट टारगेट हैं। बात सही भी है, उनमें बहुत सारे ऐसे लोग हो गए हैं जब से इस देश में धर्म और जाति की राजनीति और खाप की राजनीति हो गई और दौलत की राजनीति हो गई है, तब से तरह तरह के लोग आ जाते हैं और इसके अंदर घुस जाते हैं। जिंदगी भर पैसा कमाया, चलो अब राजनीति राजनीति खेलें, रुपया खर्च कर दें, जात का नाम लगा लें, खाप का नाम लगा लें, कोई लंबी सेवा करने का अनुभव नहीं है। देश में कितने प्रांत हैं ये भी नहीं मालूम है, लेकिन विधानसभा का चुनाव लड़ने और लोकसभा का चुनाव लड़ने चले आते हैं और हम और आप उनको नेता कहते हैं, किस्मत से जीत गए तो भारत के भाग्य निर्माता हो गए। लेकिन इन सबसे अलग भी बात कहें, ऐसा नहीं है। जो विचारधारा, चाहे सहमत हो आप उनसे या असहमत हो, विचारधारा के आधार पर निर्भय होकर के लगातार बीसियों तीसियों साल जनता की सेवा करके आते हैं, ऐसे भी नेता हैं। लेकिन मैं आपसे कहूँ कि Azim Premji का दुख मैं समझ सकता हूँ, लेकिन Azim Premji तो बहुत बड़े पैसे वाले और बहुत बड़े आ, बड़े देश के कारपोरेट घराने, उनको ये नहीं मालूम है कि दौलत कैसे पैदा होती है। अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत मालूम है। अगर इंसान की जितनी उसकी अंदर क्षमता है और जितने उसने काम किया है, उसका उजरत, उसकी अगर पारिश्रमिक उसको दे दिया जाए तो देश के पूंजीपति इतने बड़े बड़े पूंजीपति नहीं बन सकते हैं, फिर वो ट्रस्टी ही बन सकते हैं। तो जड़ी अब दूसरों पर आरोप लगाना बड़ा आसान है। क्या उन्होंने अपना जीवन में सारे जितने लोगों ने मेहनत की उसको बराबर का और जिसके वो हकदार थे उसको उनकी उजरत उनका पारिश्रमिक दिया है क्या अजीम जी ने, या इस देश के वो जो बड़े कारपोरेट घराने देश के अंदर नेताओं पर उंगली उठाकर कहते हैं? मैं इतना कहना चाहता हूं, हर एक को अधिकार है, लेकिन ये सच है कि नेताओं को भी अपनी बदजुबानी से बचना चाहिए, हमको भी बचना चाहिए, उनको भी बचना चाहिए। और जो आपके पांच सवाल हैं, नेता तो बचे ही, लेकिन मैं आपसे कह रहा हूं, मैं आप पर भी सवाल करता हूं कि आपको जो नेताओं का न, न, हाँ विकास कार्य है उनको आपको नहीं दिखाई देता, आपको खबरें वही दिखाई देती हैं जो चटपटेदार हों, जो रंगीली हों, जो मसालेदार हों।
बिल्कुल बिल्कुल, आप आप बिल्कुल करें।
कहाँ है आज टेलीविजन के ऊपर विकास संबंधी खबरें? वो तो है नहीं, तो कुछ नहीं है।
जी जी अतुल जी,
तो सारे जगह जो पतन हुआ है उस पतन का हिस्सा राजनीतिज्ञों में भी दिखाई पड़ता है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, मैंने आपको बीच में नहीं इसलिए कि मैंने कहा आपको बोलने दें, पूरा बात आपकी सुनना जरूरी थी। मधु किश्वर जी हमारे साथ कोलकाता से जुड़ रही। मधु जी, सवाल इस बात का है जो Azim Premji ने कहा, उन्होंने कहा कि असहिष्णु है यानी असंवेदनशील है, वही राजनीति की गारंटी है, सफलता की गारंटी है। और अगर मैं सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि अगर मैं राजनीति में होता तो दो साल के भीतर ही खत्म हो जाता पूरी तरह से। तो राजनीति दलदल हो चुकी है एक मायने में। मधु जी।
ये नहीं, मैं उनसे पूरी तरह सहमत हूँ और इसका बुनियादी कारण यह है कि राजनीति अपने चुनिंदा क्षेत्र में नहीं है। राजनीति अगर राजनीति के अखाड़े में चले तो ठीक है, राजनीति धर्म स्थान पर पहुंच गई, राजनीति एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में पहुंच गई, हमारे स्कूलों और कॉलेजें पे कब्जा कर लिया, गुरुद्वारे और मंदिरों पे कब्जा कर लिया, कल्चरल इंस्टीट्यूशंस पे कब्जा कर लिया, इकोनॉमी इकोनॉमी पर जिस तरह की जकड़न है राजनीति की कि कुछ भी डिसीजन नहीं हो सकता है जब तक आप पॉलिटिशियंस से सांठगांठ न करो। तो ऐस इस वजह से, क्योंकि इनका हस्तक्षेप क्षेत्र बहुत बढ़ गया है, अपने दायरे में नहीं है।
जी।
हमारे स्कूल में कहा करते थे everything out of its place is dirt. राजनीति अपने दायरे में रहे तो उसकी रिस्पेक्टेबल स्पेस होना जरूरी है किसी भी डेमोक्रेसी में। और मैं राजनीति के खिलाफ नहीं हूं, पर इलेक्ट्रल जो राजनीति है हमारे देश में बहुत भद्दा रूप ले चुकी है और इसके लिए केवल थिक स्किन होना ही नहीं, एमोरल होना भी। इमोरल होना तो बहुत आसानी से सीख जाते हैं, कम से कम एमोरल होना कि अच्छे बुरे में मत फर्क देखो।
मधु जी, जब आप कहती हैं कि भद्दा, मधु जी जब आप कहती हैं कि मधु जी जब आप कहती हैं कि भद्दा स्वरूप ले चुकी है तो क्या डर लगता है आपको?
बिल्कुल, मैं इसी वजह से कभी चुनावी राजनीति के पास, पार्टी politics के पास नहीं घुसी हूँ। मुझे वाकई ही सिर्फ डर नहीं लगता है, घिन भी आती है कि जो हथकंडे अपनाने पड़ते हैं चुनावी राजनीति में अच्छे से अच्छों को और अच्छे शरीफों को भी बदल देती है राजनीति। और इसका बुनियादी कारण है कि रूल्स ऑफ द गेम इतने बिगड़ चुके हैं।
जी।
ये rules of the game politicians ही सुधार सकते हैं और उनके हित में है कि अपनी डिग्निटी को रिस्टोर करें और रूल्स ऑफ द गेम सुधारें और अपना कार्य क्षेत्र राजनीति के परिप्रेक्ष्य में ही रखें, हर जगह मत टांग पसारें।
जी। सुधांशु जी जी सुधांशु जी हमारे साथ, सुधांशु जी हमारे साथ बैठे हैं।
सुधांशु जी, अतुल कुमार जी ने एक कमेंट भी किया था, कॉर्पोरेट जगत पे उन्होंने कमेंट किया था, लेकिन मैं जो आज का सवाल जवाब हो रहा था मैं उसी से एक लाइन उद्धृत करना चाहता हूं आपके सामने। अजीम जी कहते हैं कि मैं परोपकार में 14-15 साल पहले पहुंचा और मेरी यही सबसे बड़ा पछतावा है। मुझे लगता है कि मैं बहुत लेट हो गया। एक व्यक्ति परोपकार के कार्य के संदर्भ में अपने को उद्धृत करता है। सवाल इस बात का है जो उन्होंने कहा राजनीति के संदर्भ में, जो अभी वो करी थी मधु जी कि भद्दा हो गया है, जाने में डर लगता है, तो ये सवाल जो है मैं आपके सामने रखता हूं।
मैं <clears throat> ये दुर्भाग्य है कि राजनीति के और राजनीतिक व्यक्तियों के बारे में जो कहा गया Azim Premji द्वारा, वो उनके साथ अन्याय है। एक बहुत लंबा कार्यकाल राजनीति में रहा है, पैंतीस साल हो चुके हैं। मैं कुछ अनुभव और कुछ सत्य आपके माध्यम से रखना चाहता हूं।
जी।
राजनीति जो है, जब हम लोग आए थे तो सत्ता तो दूर दूर तक कहीं कोई कल्पना में ही नहीं आ सकती थी। मैं श्री राम कॉलेज ऑफ कॉमर्स में पढ़ता था, विदेश जा रहा था एमबीए करने के लिए, उसको छोड़ के राजनीति में आया, क्योंकि एक जमाना था जब ये लगता था कि हिंदुस्तान में परिवर्तन लाने के लिए छात्रों को जो है अपना योगदान देना चाहिए। शायद उस आदर्शवाद से प्रेरित होकर हम लोग राजनीति में आए थे। एक ध्येय था, एक मिशन था, एक पैशन था, कोई प्रोफेशन नहीं था। मैंने कहा सत्ता तो दूर दूर तक किसी क्षितिज पे दिखती नहीं थी, वहां से राजनीति पे आए थे। आज भी आपसे कहना चाहता हूं, रात के दो बजे जब किसी को मुसीबत आती है तो किसका दर, दर, दरवाजा खटखटाता है?
सुधांशु जी, सवाल इस बात का है कि लोग कहते हैं कि धन कमाने के लिए लोग राजनीति में आते हैं।
वो एक राजनीतिक व्यक्ति के पास जाता है और वो दरवाजा खुलता है। सुनिए, मैं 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 वही आपसे जरा एक सेकंड में कहना चाह रहा था। बात शुरू हुई है संवेदनशीलता से। उन्होंने कहा है कि राजनीति में अगर आपको करनी है तो आपको संवेदनशीलता खत्म करनी पड़ेगी। अगर ये संवेदनशीलता ना हो ना तो रात के दो बजे जब कोई खटखटाता है दरवाजा तो कोई दरवाजा ना खोले। किसी गरीब के आंसू देख के कोई जना जो है उठ के उसकी समस्या का समाधान करने के लिए नहीं जाए। ये एक स्टीरियोटाइपिंग है। देखिए, राजनीति के दो प्रकार हैं। एक जो कि मिशन से राजनीति में आए थे, राजनीतिक कार्यकर्ता थे, एक प्रोफेशन से राजनीति में आए थे।
सुधांशु जी, ये बात सच है कि जयप्रकाश जी के आंदोलन से, चाहे 1942 का आंदोलन हो, चाहे लोहिया जी का आंदोलन, लेकिन उसके बाद भी इसी से हमारे आसपास के जितने नेता हैं सब इसी के आसपास के उद्धृत हैं।
पराक्रम और शौर्य,
सवाल इस बात का है, इन बड़े बड़े आंदोलनों से निकले हुए नेताओं के बीच की ही बात है, वो इसी समय की बात कर रहे हैं, मौजूदा समय की बात कर रहे हैं कि क्या ये बात सच है कि नेता ही दो बजे सवाल खुलने पे जाते हैं, दरवाजा खुलने पे?
मैं मौजूदा समय में भी
और मधु जी, मैं आपसे जानना चाहता हूं, क्या ये बात सच है कि सिर्फ नेता ही जाते हैं और कोई नहीं जाता है?
मधु जी।
अगर हमें नेताओं के, अगर हमें नेताओं के दरवाजे लोगों को खटखटाने पड़ते हैं, उसका बुनियादी कारण ये भी है कि सिस्टम सिफारिश के बिना काम नहीं करता। ना पुलिस थाने में आप एफआईआर लिखवा सकते हैं जब तक आपकी कोई सिफारिश ना हो, ना कोई आप मकान का नक्शा पास करवा सकते हैं आपके पास सिफारिश ना हो। और हर वक्त क्योंकि रुकावटें की जाती है। मैं नेताओं का जो आज हश्र है, I don't envy them at all, क्योंकि वाकई ही बहुत ज्यादा उनके ऊपर अटैक, एक यही तबका है जिसको सुबह से शाम गाली खानी पड़ती है। और इनको अपनी डिग्निटी के लिए पॉलिटिकल सिस्टम में सुधार लाना चाहिए, गवर्नेंस के सिस्टम में सुधार लाना चाहिए, ताकि सुबह से शाम आपके घर के बाहर सप्लिकेंट्स की कतारें न खड़ी हों, जी हजूरी वाले वालों की कतारें न खड़ी हों।
जी अखिलेश जी, ये ये
और बहुत से राजनेता तो अपनी अहमियत उसी से समझते हैं, इसी से समझते हैं कि उनके घर कितने लोग
जी अखिलेश जी, मधु जी जिस तरफ इशारा कर रही हैं,
जी।
आते हैं
अखिलेश जी से मैं जानना चाहूंगा कि अखिलेश जी,
मैं आप मधु जी खामोश हो
सप्लिकेंट बन के।
मधु जी जिस तरफ इशारा कर रही हैं कि जी हजूरी के बगैर, चाटुकारिता के बगैर राजनीति चलती नहीं, उसके बगैर काम हो ही नहीं सकता समाज में।
तो मैं बताऊं,
सवाल इस बात का है कि यूपीए के जमाने में भी तमाम घोटाले हुए, तमाम बातें हुई, तमाम चीजें हुई, सामने आया। अब सवाल इस बात का है कि राजनीति पर विश्वास पैदा कैसे किया जाए, राजनीति में विश्वास पैदा करने के लिए वो कोर एलिमेंट्स कहां हैं जिसमें हम कहें कि ये बात झूठी है साहब, जो ये कही जा रही है, प्रेम जी ने जो बोला ये बात झूठी है। कमलेश जी।
थोड़ा सा समय दीजिएगा, मैं विधिवत समझा दे रहा हूं। दो बार मधु किश्वर जी ने बोला, हम उनसे क्षमा चाहते हुए, थोड़ा उन्हें अच्छा नहीं लगेगा, हम कुछ कहने जा रहे हैं। मधु किश्वर जी, राजनीति से प्रकृति तक प्रभावित होती है। अगर राजनीतिज्ञों से या राजनीति से, आपने कहा कि हर जगह राजनीतिज्ञ घुस गए, प्रकृति तक प्रभावित होती है राजनीति से, आपको जानकारी होनी चाहिए। फ्रांस में जो आज बैठक अभी खत्म हुई है ग्लोबल वार्मिंग की, कौन कर रहा है? राजनीतिज्ञ कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमारे पृथ्वी की जलवायु खराब हो रही है, उसको ठीक कौन करेगा? राजनीतिक ठीक करेंगे। खराब कैसे हुआ? राजनीतिज्ञों द्वारा बनाए गए गलत कारणों, नियमों और उनके लापरवाही से। कोई भी फील्ड हो, आप उससे अछूते नहीं रह सकते राजनीति से। हाँ, उसका पक्ष बेहतर भी हो सकता है, बुरा भी हो सकता है, लेकिन आप कह दें कि राजनीति हर जगह घुस गई है तो हर जगह रही है, बिना उसके हो भी नहीं सकता कुछ। दूसरी बात, अच्छे बुरे हर जगह होते हैं।
बिल्कुल सुधांशु जी, मैं आ रहा हूं।
हम नहीं कह रहे हैं कि राजनीति में बहुत सब अच्छे, बहुत, हम ये नहीं कह रहे हैं कि राजनीति में ही सब अच्छे लोग राजनीति में ही हैं, कभी हुआ करते थे, लेकिन आज खराब लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है, सेवा भाव घटता जा रहा है, सत्ता भाव बढ़ता जा रहा है।
चिंता का विषय नहीं है कमलेश जी, चिंता का विषय नहीं है ये।
तो ये है निश्चित रूप से, निश्चित, निश्चित, मैं, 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 मैंने कहा ना निश्चित है, लेकिन हमारी जनता बहुत जागरूक है, वो इन लोगों को पहचानती है।
एक के बाद एक घोटाला, एक के बाद एक घोटाला।
वो ऐसे ही जब अपने पाँच साल में जब उसकी बारी आती है,
आप आप वो कहते हैं कि राजनीति में अगर मैं जाता,
भाई थोड़ा बोल लेने दें, आपको घोटाले पे अटके हैं। अब सुनिए, सुन लीजिए, जर्नलिज्म क्या है, आप परिभाषा बताएँ आज के तारीख में जर्नलिज्म क्या है?
जो सामने हो रहा है उसको रिपोर्ट करना, उसको जो दिखाना,
राजनीतिज्ञों पे तो बहुत हो रही है, आप बता दें जर्नलिज्म क्या है आज की तारीख में? नहीं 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 नहीं, राजनीति नहीं, वो दिखाना तो दिखाते हैं, वो फेयरनेस है आज के जर्नलिज्म में है, आप बताएँ।
नहीं सवाल हम पे भी उठेंगे फिर। वो हम ये कहां कह रहे हैं कि हम अछूते हैं, सवाल हम पे भी उठेंगे।
जैसी दूध नहीं नहीं, हाँ हाँ तो वही ना कह रहे हैं, वही कह रहे हैं, आप नहीं दिखाएंगे, नहीं बताएंगे, एक मिनट एक मिनट, थोड़ा सा भाई भाई अगर इतना डिस्टर्ब करेंगे, अगर इतना डिस्टर्ब करेंगे,
और अगर और अगर आईना देखना, आईना देखना बुरी बात है कमलेश जी, आईना देखना या दिखाना बुरी बात है, तो फिर तो फिर तो सवाल ही नहीं उठाएगा कोई।
देखिए देखिए देखिए, आप अपने आप को आईना समझा, आप आप नहीं रुकिए, मेरी बात होने दीजिए।
जी सुधांशु जी जोड़ना चाह रहे हैं। सुधांशु जी भी बिल्कुल बिल्कुल
आप अपने आप को आईना समझा करें, हम हो या आप हो, हम हो या आप हो, जनता समझ जाती है कि हम आप दोनों लोग क्या हैं। वो जनता के भले अपने आप को हम लोग मुगालते में रखें कि हम ये हैं और जनता यही मानेगी जैसा हम चाह रहे हैं, तो जनता समझ जाती है, चाहे हम हो चाहे आप हो।
सुधांशु जी, जी।
लेकिन आज भी राजनीतिज्ञों पे ही लोगों को यकीन है, उन्हीं के द्वारा ही बेहतरी की एक उम्मीद है।
कमलेश जी, कमलेश जी ये मेरा सवाल नहीं था, यह सवाल था Azim Premji का पूछा हुआ। सुधांशु जी कुछ कमेंट करना चाहते हैं जी,
अजीम तुम मुझे आप बोलने देने रहे, मैं उस पर भी उस पर भी आ रहा था, आप सबसे कम समय हमको दिए, एक सेकंड और हमें दे दिए, मैं बता दूं।
आइए
Azim Premji जिस दुनिया से हैं, बहुत अच्छे आदमी हैं, बहुत नेकदिल आदमी हैं।
अब मैं मैं भी कह लूं कुछ अखिलेश जी, अखिलेश जी मैं अब कह दूं अपनी बात।
अगर अगर आप कह दीजिए, कह दीजिए,
बोलिए बोलिए सुधांशु जी बोलिए, उन्होंने समय दे दिया आपको।
धन्यवाद। देखिए देखिए राजनीतिक व्यक्ति के लिए एक दुर्भाग्यपूर्ण क्या चीज है कि गुनाह किसी और के और सजा किसी और को मिलती है। एक और याद रखिएगा, अगर राजनीति में करोड़ों लोग अगर हैं तो सत्ताधारी कितने होते हैं, कभी इसकी भी कल्पना करिएगा। सत्ता कितनों के हाथ में होगी? पांच सात सौ, हजार, दो हजार, पांच हजार। पूरी चुनाव की व्यवस्था में सिर्फ पांच हजार लोग हैं। इन पांच हजार लोगों के पीछे करोड़ों लोग जो है अपना जीवन सर्वस्व न्यौछावर करते हैं जनसेवा के लिए। तो जब आप किसी भी व्यवस्था का मूल्यांकन करें तो ये देखिए कि वहां पे व्यवस्था और नियम क्या है और अपवाद क्या है। दुर्भाग्य ये होता है कि अपवाद को लेके हम लोग पूरी व्यवस्था को बदनाम कर देते हैं। राजनीतिक व्यक्ति का दिल धड़कता है, उसकी आंख में एक स्वप्न होता है, उसके पेट में एक आग होती है, वो सेवा के लिए आया है। देखिए, पराक्रम और शौर्य से राजनीति होती है।
अखिलेश जी,
हाँ, एक दुर्भाग्य यह है कि अब परिक्रमा का एक चलन हो गया और पर, परिक्रमावादी जो है वो आज राजनीति में छाने की कोशिश कर रहे हैं।
जी अखिलेश जी, परिक्रमावादी जिस पर जिस पर इशारा कर रहे हैं सुधांशु जी की परिक्रमावादी जो है वही वही जो जो लगाते हैं परिक्रमा वही सफल होते हैं।
देखिए देखिए देखिए, मैं मैं
जी जी अखिलेश जी,
देखिए, सत्ता सत्ता पाने का सिर्फ दो माध्यम है। हमारे जो सनातन मैथोलॉजी है उसमें भी ये दो ही माध्यम है। पहला माध्यम जो पुराने भाषा में बोल रहा हूं, माननीय सभासद महोदय, आपकी जो भी नीति रीति है मुझे स्वीकार है, कृपया आप मुझे अपना नेतृत्व दे दें। दूसरा तरीका यह है, माननीय सभासद महोदय, मेरी ये नीति है, मेरी ये कार्य योजना है, मेरी ये विचारधारा है, यदि इससे आप संतुष्ट हैं, इससे सहमत हैं तो आप हमें चुनें। लेकिन आज संख्या बल चाहिए, नीति रीति नहीं चाहिए, एनी हाउ सरकार चाहिए। कुछ हद तक प्रेम जी की बात सही है, लेकिन जिस मुकाम पे प्रेम जी हैं, हमारे इंडस्ट्री में क्या हो रहा है? फेक बैलेंस शीट, पब्लिक का पैसा, बैंक का पैसा, उसके बाद जवाब दे बैंक और वो अब वो साइफन करके घूम रहे हैं। इस फ़ील्ड में अगर प्रेम जी जैसे लोग काम करें तो हमारी इंडस्ट्री का जो हमारे लोगों का पैसा है वो बहुत हद तक रोका जा सकता है, नई नई चीजें बताई जा सकती हैं और उसमें चेक एंड बैलेंस किया जा सकता है।
अतुल जी अतुल जी लोग अतुल जी सवाल इस बात का मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ सुधांशु जी, मैं आपके पास एक रिएक्शन लूँगा, ज़रूर लूँगा।
लेकिन पीएच लेकिन राजनीति ऐसी चीज है जो इसमें है, एक एक सेकंड, एक सेकंड, राजनीति राज, राज एक, एक सेकंड मैं कहूँगा, एक सेकंड, एक
अतुल जी कहते हैं वो उदात्त चरित्र नहीं रहे, वो उदात्तता नहीं रही, जो उदाहरण बड़े बड़े उदाहरण नहीं रहे, लिहाजा इसी से ये गिरावट अवमूल्यन जो है देखने को मिल रहा है राजनीति में, जिसमें Azim Premji इशारा कर रहे थे। अतुल जी।
देखिए, आपने बहुत अच्छी शुरुआत में बहुत सारे प्रश्नों को एक तरफ निशानदेही की। हम सब लोग अपनी बात कर रहे हैं, आप सोचेंगे कि हम राजनीतिज्ञों को बचाने के लिए राजनीति में सक्रिय लोग अपनी बात कह रहे हैं। Azim Premji ने बात कही है, लेकिन ये बात सच है कि आज जो व्यापार है उसके अंदर सबसे ज्यादा तो पेचीदगियाँ हैं ना। ये मुझे बताइए ना, 500 फीसदी का एक जो है स्कूटर कंपनी और मोटर कंपनी को फायदा हो रहा है, वो किसकी बुनियाद पर हो रहा है? उसके यहाँ सबसे ज्यादा जो, जो काम करते हैं उनको सबसे कम तनख्वाह है। मैं इस बात को इसलिए कह रहा हूं कि भारत की स्थिति को देखिए ना, 2011 के जो जनगणना के आंकड़े हैं, देश के साढ़े उन्नीस करोड़ गाँव में रहने वाले परिवार में सिर्फ डेढ़ परसेंट के पास पांच हजार से ज्यादा आमदनी है। और अगर पीने के पानी से लेकर सड़क का इंतजाम, चाहे ये सरकार हो चाहे वो सरकार हो, लोकतंत्र है, आप क्या चाहते हैं?
जी
चार ही तरह की तो व्यवस्थाएँ चलती हैं। लोकतंत्र होगा, सीमित लोकतंत्र होगा, राजशाही होगी, जो है बादशाहियत होगी, या सेना का शासन होगा।
जी
सेना का शासन चलेगा नहीं, लोकतंत्र में जवाबदेह होना पड़ेगा। जहाँ राजनीतिज्ञों को जवाब देना होगा, वहीं देश के अंदर अफसरशाही को भी, अफसरशाही को भी जवाबदेह होना होगा और देश के पूंजीपति और कारपोरेट
बिल्कुल अखिलेश जी, अखिलेश जी कमेंट करना चाहते हैं अखिलेश जी। जी अखिलेश जी,
देखिए देखिए मैं सिर्फ दो,
घरानों को भी होगा। लेकिन दुनिया के पैमाने पर जो लूट और दरिद्र है उसको देखना पड़ेगा।
अखिलेश जी शार्प कमेंट चाहूँगा
मैं सिर्फ जल्दी तीन तीन पॉइंट रखूँगा,
अजीम Azim Premji ने तो इस बात पर नहीं कहा। नहीं, नहीं
जी।
तीन पॉइंट जल्दी जल्दी कहूँगा।
एक मिनट, अजीम नहीं नहीं
शार्प
देखिए राजनीति
Azim Premji ने इस
शार्प कमेंट्स कर
ऐसी चीज है,
बात इस,
दीजिए अखिलेश जी।
मुझे निकलना है।
नहीं एक मिनट, अजीम प्रे, नहीं, Azim Premji
जी
देखिए राजनीति ऐसी,
ने तो ये कभी नहीं कहा कि देश के सारे जो कारखाने हैं वो प्रदूषण फैला रहे हैं, उसको रोकने की तरफ आगे बढ़ना चाहिए। इस पर वो नहीं बोलते, उस पर पैसा खर्च करना चाहे। लोग तो छोटे छोटे गरीब लोग सांस लेकर मर रहे हैं। Azim Premji, आपने अगर यही मुहिम चलाई होती कि जितने कारखाने हैं उसके अंदर प्रदूषण के यंत्र चलते तो हम आपके साथ खड़े होते।
जी
खाली राजनीतिज्ञों पर हमला बोल देना आसान है।
अखिलेश जी बहुत शार्प कमेंट कर दीजिए, मैं सुधांशु जी से भी एक लेना चाहूँगा कमेंट छोटा सा।
मैं मैं हाँ बस बस मैं दे रहा हूँ। देखिए, राजनीति ऐसी चीज़ है जो इसमें है, अंगूठा छाप है, जो बाहर है वो इसका राजनीति का पीएचडी है।
मुझे निकलना है लास्ट।
हम आज, आज जो Azim Premji कह रहे हैं, अगर सहिष्णुता नहीं होती तो देश में तानाशाही होती। राजनीति से चुन के मुसलमानों हिटलर गए थे, लेकिन फिर भी आज सहिष्णुता है क्योंकि जनता के बीच में रह के आप।
सुधांशु जी सुधांशु जी, शार्प शार्प कमेंट सुधांशु जी। जी सुधांशु जी,
प्रतीक जी, प्रतीक जी, ऐसा नहीं कि हमारे सामने विकल्प नहीं थे।
मुझे निकलना है लास्ट।
मैं अपनी बात कह रहा हूं, ऐसा नहीं कि मेरे सामने विकल्प नहीं थे। मैं भी पैसा कमाने की होड़ में लग सकता था, मैं भी पद की होड़ में लग सकता था और मैं भी शोहरत की होड़ में लग सकता था, लेकिन हम लोगों ने राजनीति इसलिए चुनी क्योंकि हमारे दिल धड़कते थे।
आपके पास तो ये सब कुछ है। सुधांशु जी क्या कह सकते हैं, यह नहीं है क्या आपके पास?
और आज ये कोई हमें समझाए जिन्होंने पैसे कमा लिए, जिन्होंने ना, मैं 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 जब पैदा हुआ था तब भी मेरे पास सब कुछ था, उसके बावजूद मैंने उस पैसे की होड़ में नहीं गया।
जी।
मुझे लगा था कि देश में सेवा करने के लिए राजनीति में आना चाहिए। और एक और चीज होती है, कोई सिस्टम वैक्यूम में नहीं एग्जिस्ट करता।
मधु जी,
If the good don't come forward, the bad are bound to take their place. तो अगर अजीम जी कहते हैं तो अजीम जी को तो पहले सबसे पहले राजनीति में आके राजनीति को और मजबूत करना चाहिए अपने आचरण से।
श्योर। मधु जी, मधु जी कमेंट करिए। मधु जी आपका लास्ट। मधु जी,
देखिए मैं मु, जी मुझे निकलना है, मैं आखिरी बात आपके सामने गुजारिश करना चाहूंगी।
जी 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 जी।
देखिए इसमें दो राय नहीं है कि बाकी सब सेक्टर्स में भी, चाहे कॉर्पोरेट सेक्टर लीजिए, एजुकेशनल सेक्टर लीजिए, लीगल लीजिए, सब जगह पतन है, सब जगह बुरी हालत है। परंतु जो सुधार की कुंजी है वो हमारे पॉलिटिशियंस के हाथ में, चाहे ब्यूरोक्रेसी को सुधारना है या एजुकेशन को सुधारना है या पर्यावरण को।
जी बिल्कुल। जी।
और क्योंकि वो नहीं कर रहे और वहां वेस्टेड इंटरेस्ट को पूरी तरह से स्ट्रैंगल होल्ड बनाने दिया है, इसलिए लोगों का गुस्सा ज्यादा राजनेताओं पे आता है, क्योंकि आपके पास सुधार की कुंजी है, हमारे पास नहीं है।
जी। जी।
हम चाहते हैं कि हम मदद करें उस सुधार की प्रक्रिया में, तो हम राजनीति में इंटरेस्ट लेते हुए भी बहुत से लोग आज चुनावी राजनीति से दूर रहते हैं, क्योंकि चुनावी राजनीति ने विकृत कर दिया है, क्योंकि उसके कानून कायदे बहुत विकृत हैं।
जी।
इनको सुधारिए।
शुक्रिया मधु जी, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों के लिए।